Friends, welcome to automation and robotics YouTube channel. You are with Tech Talk with Lalitesh. So आज का जो वीडियो है काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो है और वो है कि हम RSLogix 500 software में OSR and OSF यानी OSR न्यूमोनिक होता है जिसका फुल फॉर्म होता है one shot rising and OSF होता है one shot falling. तो लास्ट वीडियो मैंने आपको बताया था कि ONS instruction कैसे यूज करते हैं। ONS का मतलब होता है वन शॉट, यानी एक शॉट जनरेट करना, जो भी पल्स आती है उस पर सिर्फ एक शॉट जनरेट करेगा। तो आज हम बात करेंगे one shot rising and one shot falling की। तो हेल्प में जाके आप इंस्ट्रक्शन प्लेट में जाएंगे, इंस्ट्रक्शन हेल्प में जाएंगे तो यहाँ पर देखिए OSF यानी one shot falling आपको दिखाई दे रहा है और एक होता है one shot rising जो आप यहाँ से देख पा रहे हैं। तो इन दोनों इंस्ट्रक्शन के बारे में हम जानेंगे। उससे पहले मैं आपको थोड़ा सा क्लियर करना चाहता हूँ कि एग्जैक्टली ये इंस्ट्रक्शन होता क्या है और कैसे काम करता है। तो मैं यहाँ से आपको एक एक्सप्लेन करता हूँ एग्जैक्टली कि एग्जैक्टली होता क्या है। Let's suppose कि फ्रेंड्स हमारे पास कोई फील्ड से इनपुट आ रहा है और जो भी कोई इनपुट आ रहा है इस तरीके से एक सिंगल पल्स होती है। सिंगल पल्स मतलब क्या होता है, मान लिया कि मेरे पास कोई नॉर्मली ओपन पुश बटन है, राइट, और ये मैंने PLC के इनपुट पर कनेक्ट किया हुआ। तो जब मैं इसको प्रेस करूँगा तो प्रेस करने का मतलब क्या है कि इनिशियली तो ये ऑफ है, राइट, और जब मैंने जैसे ही इसको प्रेस किया तो ऑन हो गया, राइट। तो ऑन होने का मतलब है कि जब मैंने प्रेस किया, ऑफ टू ऑन किया, प्रेस किया तो ये ऑन हुआ, तो इसको बोलते हैं राइजिंग एज। यानी आप देखिए ये मेरी सिंगल पल्स है एक प्रायोरी, यानी क्या होता है कि जब बटन प्रेस किया और रिलीज किया, यानी मैंने क्या किया, पहले प्रेस किया तो ऑफ टू ऑन गया, और जब बटन को रिलीज करेंगे तो क्या होगा, ऑन टू ऑफ, यानी ऑन से वापस आएगा ऑफ पे। तो इस तरह से ये सिंगल पल्स कहलाता है। तो यानी राइजिंग एज क्या होता है, ये होता है, यानी जब मैंने बटन को ऑफ स्टेट से, यानी नॉर्मली ओपन बटन है या कोई भी पल्स है, पल्स इनिशियली नहीं आ रही है और जैसे ही आएगी तो यानी ऑफ टू ऑन स्टेट में जाएगा। इसको बोलते हैं बेसिकली OSR, यानी one shot rising. यानी अगर पल्स आ रही है उसको बोलते हैं पल्स राइजिंग होना। उस समय मुझे एक वन शॉट जनरेट करना है जिसको बोलते हैं OSR instruction. तो OSR instruction का काम क्या होता है कि बेसिकली राइजिंग एज पर, यानी जब कोई ऑफ टू ऑन पल्स आती है उस पर कोई एक्शन जनरेट करता है, उस पर एक आउटपुट जनरेट कर देगा, सिग्नल जनरेट कर देगा। अब क्या है, मान लिया कि मेरा आउटपुट ऑन है, यानी कोई बटन प्रेस है, अब मैं उसको रिलीज करूंगा, यानी वो इनिशियली ऑन है और जैसे ही मैं उसको रिलीज करता हूँ तो यानी वो ऑफ स्टेट में जाता है। इसका मतलब पल्स चली गई, यानी पल्स मेरी जो आई थी वो जा चुकी है, उसको बोलते हैं। उस चीज़ को आपको अगर डिटेक्ट करना है तो उसको बोलते हैं OSF, यानी one shot falling, यानी पल्स जाने पर अगर पल्स फॉल कर रही है उस समय कोई वन शॉट जनरेट करना है उसके लिए OSF instruction use करते हैं।
इसका पर्पज काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है। अगर मैं चाहता हूँ कि मेरा कोई एक्शन होना चाहिए सिग्नल आने पर, पल्स के आने पर, उस समय OSR instruction use कर लीजिए। अगर आप चाहते हैं कि सिग्नल अगर चला जाता है उस समय मुझे कोई एक्शन जनरेट करना है तो उसके लिए OSF instruction में यूज करूँगा। तो देखिए एक सिंगल पल्स का मैं एग्जाम्पल ले लेता हूँ यहाँ पर। तो सबसे पहले एक ब्लैंक आपको रंग चाहिए तो इंसर्ट आप प्रेस कर दीजिए या यूजर में जाके आप यहाँ से क्लिक कर सकते हैं। बिट में जाके आप यहाँ से एक एनओ इंस्ट्रक्शन ले लीजिए एंड उसके बाद आपको यहाँ से क्या करना है, OSR instruction लेना है। जैसे मैंने यहाँ से ले लिया OSR instruction. तो आपको क्या करना है, जिस इनपुट यानी इनपुट एक ही रखना है, जो भी पल्स आएगी आपको यहाँ पर देना है। तो माना I colon zero dot zero slash zero ले लिया और यहाँ पर मैंने लिख दिया पल्स यानी इनपुट पल्स। तो इनपुट पल्स का मतलब है फील्ड से जो इनपुट पल्स आ रहा है वो ये है। तो पल्स मतलब आएगी भी और जाएगी भी, यानी एक सिंगल पल्स में क्या होता है, पल्स आती है और फिर चला जाता है, तो यानी एक सिंगल पल्स होता है। इसमें एक वन शॉट होता है राइजिंग, जब पल्स आती है उसको राइजिंग बोलते हैं, पल्स जब चली जाती है तो फॉलिंग बोलते हैं। तो OSR में क्या है, एक चीज़ है यहाँ पे स्टोरेज बिट। आप यहाँ से स्टोरेज यानी जो पल्स वन शॉट जनरेट हुआ राइजिंग पर वो कहाँ स्टोर होना है यहाँ पे सेव कर सकते हैं। तो यहाँ पर बाइनरी का एड्रेस देंगे B three colon zero slash zero and मैं चाहता हूँ वो ट्रांसफ़र हो जाए आउटपुट पर, तो O colon zero dot zero slash माना टू ले लिया। यानी जब वो पल्स आएगी वो वन शॉट होके वन शॉट में यहाँ स्टोर होगी और यहाँ से ट्रांसफ़र यहाँ हो सकती है। और यहाँ से आप क्या कर सकते हैं, आप एक इनपुट लगा के आप आउटपुट कनेक्ट कर सकते हैं। जैसे ये ड्रैग कर दिया एंड यहाँ पर मैं चाहता हूँ कि टू नंबर आउटपुट से मेरा थ्री नंबर एक बार ऑन हो जाए। इसी तरीके से अगर मुझे क्या करना है, जो पल्स अगर चली जाती है उस समय कोई एक्शन लेना है तो उसके लिए हम यूज करेंगे OSF। मैं यहाँ से ड्रैग कर लूँगा, इनपुट एड्रेस मैं सेम ही रखूँगा, चेंज नहीं करूँगा। यहाँ पर देखिए जो यहाँ है क्योंकि सेम पल्स है, इसी इनपुट पे पल्स आएगी और इसी से जाएगी, तो सेम एड्रेस ले लिया। एंड यहाँ पर अब ऊपर मैंने बाइनरी जीरो लिया है तो यहाँ पे कोई और ले सकते हैं, B three colon zero slash माना वन ले लिया। एंड जो आउटपुट यहाँ पर टू है उसकी जगह मैं यहाँ पर थ्री ले लेता हूँ, O colon zero dot zero slash three. No three नहीं ले सकते क्योंकि थ्री ऊपर ले लिया तो मैंने मान लिया फोर ले लिया। अब मैं इस फोर नंबर के आउटपुट से और एक और आउटपुट चलाना चाहता हूँ तो ड्रैग कर लीजिए और मान लिया कि आउटपुट मेरा पाँच नंबर हो गया। आप ऐसे एडिट कर सकते हैं। एंड यहाँ से आप कंपाइल वेरीफाई करेंगे तो वेरीफाई is okay, then यहाँ से डाउनलोड करेंगे तो आप देख पा रहे होंगे जो अभी यहाँ पर मैंने जो क्लियर आपको बताया है वो ये बताया कि पल्स एक ही है इनपुट, आ, इसी से OSR लगा दिया और इसी से OSF लगा दिया। तो जब मेरी पल्स आएगी, राइज करेगी, तो स्टोरेज बिट स्टोर करेगी, then transfer to two number output, और टू नंबर से एक और आउटपुट कनेक्टेड है, वहाँ हाई होगा। जब पल्स मेरी चली जाएगी उससे OSF एग्जीक्यूट होगा, स्टोरेज बिट वन ऑन होगी, इससे आउटपुट पर ट्रांसफ़र होगा और यहाँ से मेरा आउटपुट नंबर पाँच क्या होगा, ऑन हो जाएगा, राइट। सो अब यहाँ से देखेंगे जब मेरी, क्योंकि वन शॉट है तो एक थोड़ी बहुत शॉर्ट ड्यूरेशन की पल्स आएगी। यहाँ पर अगर ऑन करेंगे तो ये देखिए यहाँ पर ऑन किया, यहाँ टू नंबर पे देखेंगे आपको पता चलता है, और जब पल्स चली जाएगी तो मेरा चार नंबर पे रहा यहाँ पे। यानी देखिए अब टू नंबर पे ध्यान देना, जैसे ही मैं यहाँ से ऑन करूँगा तो टू नंबर पे ब्लिंक सा हुआ, यानी वन शॉट राइजिंग, यानी जब पल्स आई तो वन शॉट दिया इसने, और जब मेरी पल्स जाएगी यानी अभी मैं फोर्स ऑफ करूँगा तो चार नंबर पे मेरा क्या होगा, ऑन होगा। तो देखिए ऑफ करेंगे तो देखो वन शॉट फॉल हुआ तो ये वाला ऑन, यानी one shot rising का यूज कहाँ करते हैं कि अगर आपको कोई भी एक्शन लेना है कि जब पल्स आ जाए देन उसके बाद मेरा एक्शन चालू होना चाहिए, यानी उसी पे राइजिंग पल्स आने पर ही एक्शन होना चाहिए, तो one shot rising instruction use करते हैं। आप चाहते हैं जब पल्स चला जाए उस समय कोई एक्शन होना चाहिए तो one shot falling instruction use करते हैं। डिस्क्रिप्शन में मैं लिख देता हूँ सो that आपको क्लियर हो जाए, यानी एडिट कमेंट में जाके लिख सकता हूँ कि one shot rising works when any pulse comes, right. तो इस तरीके से आपको एक बार क्लियर हो जाएगा। तो यहाँ पे लिख दिया one shot rising works when any pulse comes, and यहाँ पर मैं लिख दे रहा हूँ कि one shot falling, यानी F A double I N G, falling works when any pulse goes. जब कोई पल्स जाती है देन उसके बाद हमारा जो वर्क करता है वो one shot falling work करता है। यानी मैं एक बार डाउनलोड करके फिर दिखा देता हूँ सो that आपको कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाए। यानी अगर यहाँ से ऑन करेंगे तो देखिए थोड़ा ब्लिंक हुआ था, देन यहाँ से जाएंगे तो नीचे वाला ये ब्लिंक हुआ चार नंबर। तो इस तरीके से one shot rising and one shot falling instructions होते हैं जो यूज होते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शन है और काफ़ी ज़्यादा यूज होते हैं। तो होप आपको ये इंस्ट्रक्शन क्लियर हुआ होगा, आप इसकी प्रैक्टिस कर सकते हैं, स्टडी कर सकते हैं। एंड वीडियो ज़रूर पसंद आया होगा, वीडियो को लाइक ज़रूर करें, सब्सक्राइब करें चैनल को एंड शेयर करें। तो आगे और भी वीडियो आएंगे, लगातार फॉलो करते रहें। So thanks for watching my videos.